साई की बात। बच्चे, मैं तुम्हारा हाथ कभी नहीं छोड़ूँगा मेरे बच्चे। कभी नहीं का मतलब कभी नहीं मेरे बच्चे, कभी नहीं छोड़ूँगा और हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। और इसका मैं तुम्हें अनुभव कराता भी रहता हूँ ना। तुम किसी भी जगह जाते हो, वहाँ पर तुम मुझे पाते हो मेरे बच्चे, मैं तुम्हें वहाँ मिल जाता हूँ। चाहे चित्र के रूप में या किसी मंदिर के रूप में तुम्हें दर्शन दे ही देता हूँ। या तुम्हें किसी दुकान में, बाजार में, तुम जहाँ भी जाते हो ना, मैं तुम्हें संकेत दे देता हूँ कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, हर जगह हूँ। अगर तुम वीरान जगह पर भी जाओगे ना, तुम वहाँ भी कहोगे ना कि साईं आओ दर्शन दो, तो उस वीरान जंगल में भी मैं तुम्हें दर्शन दूँगा मेरे बच्चे। तुम मुझे पुकारो तो सही। जो मेरे बच्चे दिल से मन से मुझे पुकारते हैं ना, तो मैं अपने बच्चों के लिए कहीं भी प्रकट हो जाता हूँ, कहीं भी। जो बच्चे दिल से और भाव से मुझे पुकारते हैं। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि कुछ मेरे बच्चे नवरात्रों में व्रत रखने की सोच रहे हैं, तो मेरे बच्चे सुनो, अगर तुमसे हो पाए, तुम्हारे स्वास्थ्य से हो पाए तभी करना मेरे बच्चे, वरना अगर तुम जोड़े से भी रखोगे ना, तब भी तुम्हारी इच्छा पूर्ण होगी मेरे बच्चे। जो माँ है ना, वो बहुत दयालु है। माँ दुर्गा सब बच्चों को अपने बहुत प्यार करती है। ऐसा नहीं है कि तुम माँ को प्रसन्न करने के लिए पूरे व्रत रखो जो तुमसे ना हो पाए, उतना ही करो जितना तुमसे हो पाता है। माँ भगवती तुमसे वैसे ही बहुत प्रसन्न है, तुम पर तो माँ भगवती की वैसे ही बहुत कृपा है मेरे बच्चे। और सुनो, माँ सरस्वती की भी आराधना किया करो मेरे बच्चे। माँ सरस्वती का आशीर्वाद भी है तुम पर मेरे बच्चे। तुम जिस तरह से पढ़ाई कर पाते हो, अपनी शिक्षा को पा पाते हो मेरे बच्चे, और तुम यहाँ तक पहुँचे हो। और कुछ मेरे बच्चों पर तो माँ सरस्वती की इतनी कृपा है ना कि उनकी आवाज़ में, उनके गले में माँ सरस्वती का वास है। वो जब भजन गाते हैं ना मेरे, तो मेरा मन मोह लेते हैं। ऐसा लगता है कि मैं विवश हो जाता हूँ अपने बच्चे के पास आने के लिए। वो इतना प्यार से भजन गाते हैं क्योंकि उन पर माँ सरस्वती की कृपा है। और सुनो मेरे बच्चे, थोड़ी ना अपनी सोच में बदलाव करो मेरे बच्चे। दूसरों के व्यवहार से, दूसरों की प्रतिक्रियाओं से मेरे बच्चे इतना परेशान मत हुआ करो। लोग तो चाहते हैं कि तुम्हें दुख हो, तुम्हें परेशानी हो, तुम सोचो, लेकिन मेरे बच्चे, तुम्हें अगर खुद को सही रखना है, खुश रखना है मेरे बच्चे, तो तुम्हें इस पे विचार करना होगा मेरे बच्चे, और उन लोगों पर ध्यान देना बंद करना होगा। ऐसे वो लोग क्यों करते हैं, क्या करते हैं ना, ये सोचना छोड़ दो, बल्कि अपने आप पर ध्यान दो। ये सोचो कि उनका स्वभाव है, वो ऐसे थे और ऐसे ही रहेंगे। तुम अपनी सोच को बदलो। सब कुछ सोच पर निर्भर करता है मेरे बच्चे। जिस दिन तुम्हारी सोच बदल गई ना, तो बस सब कुछ ठीक हो जाएगा। और सुनो मेरे बच्चे, जो लोग तुम्हारे घर में बीमार हैं ना, उनकी चिंता बिल्कुल मत करो। आज से चालीसा पढ़ना शुरू करो, मेरी साईं चालीसा पढ़ना शुरू करो मेरे बच्चे। चालीस दिन तक सब कुछ ठीक होगा। जो भी तुम्हारे घर में बीमार है ना, उनका सारा दुख, सारी बीमारी मैं हर लूँगा मेरे बच्चे। और सुनो, और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि कुछ चेहरे सामने आए ना मेरे बच्चे, कुछ मुखौटे उतरे ना। अब तुम्हें समझ में आया ना कि वो कैसे इंसान है। हर ईश्वर का नाम जाप करने वाला व्यक्ति भी अंदर से गलत हो सकता है, उसके मन में भी खोट हो सकते हैं, क्योंकि इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसके अंदर मैल नहीं है। बहुत ही कम होते हैं जिनके अंदर मैल की भावना नहीं होती है। तुम जिसे दया की मूरत समझते थे, न्याय की मूरत समझते थे ना, अब वो मुखौटा तुम्हारे सामने आ गया ना मेरे बच्चे। वो असली चेहरा, वो असली रंग उनके सामने आ गए ना मेरे बच्चे। मैं जानता था कि तुम्हारे सामने जब ये चीज़ें आएंगी ना तो तुम्हें बहुत दुख होगा, बहुत दर्द भी होगा, लेकिन ये चीज़ें तुम्हारे सामने लानी बहुत ज़रूरी थी मेरे बच्चे, क्योंकि मैं अपने बच्चों को कभी भी गलत फहमी में नहीं रहने देता। लेकिन कोई बात नहीं मेरे बच्चे, हौसला रखो, सब ठीक हो जाएगा। ये जो असली चेहरा मेरे बच्चे मैं तुम्हारे सामने लाया हूँ ना, तुम्हें कमज़ोर के लिए नहीं, तुम्हें और मजबूत करने के लिए लाया हूँ मेरे बच्चे, कि तुम आगे के लिए चौकन्ने हो जाओ, सावधान हो जाओ कि कल को ये लोग तुम्हारे साथ क्या कर सकते हैं। तो इसलिए अभी से सावधान रहो मेरे बच्चे। और सुनो, तुम इतने भोले हो ना, इतने सच्चे हो ना कि तुम्हें सारी दुनिया सच्ची लगती है, ईमानदार लगती है। जैसे तुम हो ना मेरे बच्चे, तुम वैसे ही हर किसी को समझ लेते हो, लेकिन तुम्हें नहीं पता मेरे बच्चे, ये दुनिया वैसी नहीं जैसे तुम हो मेरे बच्चे। हर कोई तुम्हारे जैसा नहीं होता मेरे बच्चे। तभी तो तुम मेरे बच्चे हो, तभी तो तुम पर मेरा इतना सारा आशीर्वाद है, मेरा इतना सारा प्यार है। तो तुम क्यों चिंता करते हो? मैं हूँ तुम्हारे साथ, तुम अकेले नहीं हो। और सुनो, तुम बहुत जल्द आ रहे हो मुझसे मिलने मेरे बच्चे, मैं तुम्हें बुला रहा हूँ और जल्दी मिलने आना मुझसे मेरे बच्चे, मुझे तुम्हारा बेसब्री से इंतज़ार है। जल्दी आ जाओ अपने साईं से मिलने। खुश रहो। आज का मध्यान्ह साई संदेश समाप्त हुआ।